Hello friends, welcome to Saraswati classes. Start करते हैं स्टूडेंट आज का हमारा न्यू चैप्टर जिसका नाम है वचन। जिस तरह के स्टूडेंट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, दोनों तरह के क्वेश्चन करवाऊंगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक आपको फ्री का एक नंबर देगा और डेफिनेटली आपसे हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है इस, चाहे ऑनलाइन एग्जाम हो चाहे ऑफलाइन एग्जाम हो। और ऑनलाइन के कुछ क्वेश्चन भी दिखाऊंगा मैं आपको किस तरह के क्वेश्चन दिए गए थे। और ऑफलाइन के जो लास्ट ईयर के मैंने आपको हिंदी सोल्यूशन करवाया था, आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसमें हर बार जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो बहुत ईजी पूछे गए थे। वो क्वेश्चन मैं यहाँ नहीं करवाऊंगा। आपको क्या करना है, आपको किसी भी हिंदी ग्रामर की बुक से उन क्वेश्चनों को करना है। जैसे वह पूछेगा कि कलम का बहुवचन क्या होता है, तो आपको बताना है कलमे होता है। ये आपको चेक करना है दवाई का क्या होता है, दवाइयाँ होता है। ये आपको एक बार रिकॉल करना है। लेकिन कुछ ऐसे वर्ड जो टफ हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, उनको मैं जरूर यहाँ सॉर्ट आउट करवाऊंगा। तो देखते हैं वचन। देखिए वचन क्या होता है, या जिन शब्दों से हमें, जिन शब्दों से हमें एक या एक से ज़्यादा होने का बोध होता है उनको वचन बोलते हैं। कि ये संख्या एक है या एक से ज़्यादा है। कोई भी शब्द ये अपने को बताए संख्याओं के बारे में, उनको बोलते हैं वचन। और वचन होते हैं दो प्रकार के। तो वचन के प्रकार हैं, पहला वचन है एक वचन, दूसरा है बहुवचन। कभी एग्जाम में ये नहीं पूछा जाता कि वचन के कितने प्रकार होते हैं। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। सबसे पहले देखते हैं एक वचन। जिन शब्दों से हमें एक संख्या का बोध होता है, जिन शब्दों से हमें एक संख्या का बोध होता है उनको अपने एक वचन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक वचन। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं स्टूडेंट, वो बेहद इंपॉर्टेंट है और मैं आपको प्रत्यक्ष दिखाऊंगा किस प्रकार एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब देखिए, पदार्थवाचक संज्ञाएं या मैं समूहवाचक संज्ञाएं, वो सारी की सारी क्या होती हैं स्टूडेंट, वो सारी की सारी एक वचन होती हैं। मैंने जब आपको संज्ञा का टॉपिक करवाया था तो संज्ञा में मैंने आपको एक जातिवाचक संज्ञा करवाई थी और जातिवाचक संज्ञा आगे दो भागों में बटी होती है, एक पदार्थ और एक समूह है। जितनी भी पदार्थवाचक संज्ञाएं या समूहवाचक संज्ञाएं होती हैं वो सारी की सारी क्या होती हैं, एक वचन। अब जिसमें सोना, सोना एक पदार्थवाचक संज्ञा है, दूध, सत्या, समान, जल, चांदी, जनता, झूठ, ताश, क्रोध, लोहा, आग, मिठास, सहायता, क्षमा, स्टील, आकाश, प्रेम, तेल, पूजा, वर्षा, सोना, बारिश, घी, पानी, हवा। ये सारी की सारी आपको इन वर्डों को कंठस्थ कर लेना है ताकि आपसे कोई नींद में भी पूछे तो आप बताओ कि जो आकाश है ना वो एक वाचक संज्ञा है।
अगर आपसे पूछे प्रजा क्या है, सेना क्या है, समूह क्या है, जनता क्या है, देखने को तो जनता स्टूडेंट बहुवचन लगती है, लेकिन हिंदी के अकॉर्डिंग जनता एक समूह को प्रदर्शित करती है और जो चीजें समूह को प्रदर्शित करती हैं वो एक वचन में रखी जाती हैं। नेक्स्ट है, भाववाचक संज्ञाएं हमेशा एक वचन में प्रयुक्त होती हैं। अब भाववाचक जिनको अपने महसूस कर सकें, पकड़ ना सके, उनको भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे ईश्वर, क्रोध, क्षमा, मोह, प्रेम, मिठास, सत्य, बुद्धिमान, बुराई, ये सारी की सारी क्या है बच्चा? भाववाचक संज्ञाएं हैं। बस आपको इतने से वर्ड याद रखने हैं कि ये वर्ड किसको प्रदर्शित करते हैं, ये वर्ड एक वचन को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, प्रत्येक तथा हर एक का प्रयोग सदा एक वचन के लिए किया जाता है। जैसे प्रत्येक व्यक्ति यही यही कहेगा, आपको अंडरलाइन किया जाएगा कि प्रत्येक बताइए व्याकरण के अकॉर्डिंग ये कौन सा वचन है, एक वचन या बहुवचन। तो आपको बताना है कि प्रत्येक और हर एक ये व्याकरण की दृष्टि से ये क्या बच्चा एक वचन है। नेक्स्ट है, जिन शब्दों से एक से अधिक संख्या का बोध होता है, यानी जैसे एक वचन से एक संख्या का बोध होता है तो बहुवचन से एक से ज्यादा संख्याओं का बोध होता है, उनको बहुवचन बोलते हैं। अब इतने से बहुवचन आपको याद रखने हैं, आपका फ्री का एक नंबर है। आंसू शब्द, होश, दर्शन, समाचार, हस्ताक्षर, प्राण, भाग्य, हालात, दाम, रोम, रोंगटे, आप, बाल, केश, होश, लोग, अनेक, बजे, तेवर, आदरणीय, दर्शक, दर्शन, गण, वृद्ध, गण, दल, जिनके पीछे गण लगा हो, जिनके पीछे वृंद लगा हो, जिनके पीछे दल लगा हो, वो सारे के सारे किसको बताते हैं बच्चा? बहुवचन को बताते हैं। नेक्स्ट देखिए, ये आपको ये वर्ड कंठस्थ होने चाहिए, आपको याद होने चाहिए। आदर्श सूचक शब्द हमेशा बहुवचन में होता है। लास्ट ईयर पूछा गया था कि डॉक्टर मनमोहन भारत के प्रधानमंत्री थे, तो डॉक्टर मनमोहन को अंडरलाइन करके पूछा गया था कि ये बहुवचन है एक वचन है, तो लोगों ने कहा था कि मनमोहन सिंह तो एक हैं, तो लोगों ने एक वचन को टिक कर दिया था। लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह एक आदरणीय सूचक शब्द को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, प्रधानमंत्री थे हमारे, तो वो क्या है बच्चा? वो थे बहुवचन। पिताजी आ गए, पिताजी कहने को तो एक है, लेकिन सम्मान देखिए, पिताजी आ गए, गए मतलब कितने जने होंगे, गए किसको बता रहे हैं? बहुवचन को, लेकिन ये बहुवचन को रिप्रेजेंट करता है। माताजी कल जाएंगे, तो माताजी भी किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? बहुवचन को।
नेक्स्ट देखते हैं अपने। अब कुछ ऐसे वर्ड जिनके अगर बहुवचन क्रिएट करते हैं तो वो या ये, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर मैं दवाई का पूछूँ तो आप क्या बताओगे? दवाइयाँ। कलम का पूछूँ तो कलमें बताओगे। उसी प्रकार यदि मैं किसी और का पूछ लूँ तो आप ये या ये लगा के कर लोगे। ये जितने भी वर्ड आपको एक किसी बुक, व्याकरण की बुक से मिल जाएंगे। अगर नहीं मिले तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपको फ़ोटो खींच के भेज दूंगा जिस बुक से मैं पढ़ता हूँ, तो आपको वहाँ से ईजिली हो जाएगा। अब देखिए व्यापारी, अगर व्यापारी का बहुवचन पूछे तो व्यापारी गण होता है, मित्र का पूछे तो मित्रगण और मित्र वर्ग दोनों होता है, सुधी का पूछे तो सुधी जन होता है, गुरु का पूछे तो गुरुजन होता है, आप लोग, अध्यापक अध्यापक वृंद, स्त्री स्त्री जन, नारी नारी वृंद, अधिकारी अधिकारी वर्ग, सेना सेना दल, श्रोता श्रोता जन, विद्यार्थी विद्यार्थी गण, गरीब गरीब लोग, पाठक पाठक गण, भक्त भक्त जन, लेखक लेखक वृंद, युवा युवा वर्ग, खेती खेती हर। ये सारे सारे किसको बताते हैं? अपने को। जब इनका बहुवचन बनाना हो तो किसके पीछे गण लगता है, किसके पीछे लोक लगता है, किसके पीछे जन लगता है, वो सारे मैंने एक ही पेज पे लिख दिए। अब लास्ट ईयर ऑफलाइन एग्जाम में पूछा गया था कि गांव का क्या होता है। गांव का बहुवचन गांव गांव होता है, घर का घर घर होता है, भाई का भाई भाई होता है, शहर का शहर शहर होता है, नगर का नगर नगर होता है, पत्ता का पत्ता पत्ता होता है। ये सारे कुछ ऐसे बहुवचन हैं जो लास्ट में कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, ताकि मैंने उनको एक पेज पे लिख दिया। अब कुछ ऐसे बहुवचन जो सदैव समान रहते हैं, ना तो अगर वो एक वचन में है तो एक वचन में ही है, बहुवचन में तो बहुवचन में ही है, यानी उनका ना तो एक वचन बनाया जा सकता है ना बहुवचन बनाया जा सकता है। जैसे राजा अपने आप में एक वचन भी है, बहुवचन भी है। राजा का राजा होता है, नेता का नेता होता है, पिता का पिता होता है, चाचा का चाचा होता है, बाजार का बाजार होता है, गिरी का गिरी होता है, फल का फल होता है, योद्धा का योद्धा होता है, डाकू डाकू होता है, साधु का साधु होता है, ठीक है, डाकू का डाकू होता है। लेकिन कई बुकों में साधुओं लिखा हुआ है, लेकिन मोस्टली एग्जाम जितनी भी स्टैंडर्ड की बुक्स हैं वहाँ साधु को साधु दिया हुआ है, डाकू को डाकू दिया हुआ है। वृक्ष का वृक्ष होता है, बालक का बालक होता है और नाना का नाना होता है। ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जो हमेशा कांस्टेंट रहेंगे, ना तो एक वचन ना बहुवचन, हमेशा समान रहेंगे, इनको परिवर्तित नहीं किया जाता वचन के अकॉर्डिंग। अब कुछ क्वेश्चन देखिए जो लास्ट ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। सदा बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा है? साधु, साधु जो कांस्टेंट रहता है, बालक, बालक जो हमेशा कांस्टेंट रहता है। प्राण, मैंने अभी आपको बताया था प्राण, भाग्य, दर्शन, हस्ताक्षर, हस्ताक्षर के बाद मैंने आपको बताया था समाचार, बाल, केश, ये सारे के सारे वर्ड किसको बताते हैं? ये बताते हैं बहुवचन को। देख लीजिए उन शब्दों में से आपको जितने दिखाऊंगा उन शब्दों में से पूछे गए लास्ट ईयर के क्वेश्चन। तीन ही पेपर लीजिए, तीनों में तीनों में पूछे गए थे।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक वचन के रूप में नहीं है? अभी बताया था भाग्य, समाचार, केश, बाल, दर्शन, हस्ताक्षर। तो समाचार देखिए, मैंने आपको बताया था वर्षा, हवा, बारिश, ये एक वचन को बताते हैं। और आग भी मैंने उसमें लिखा हुआ उस ब्रैकेट में, आप देख लेना चेक करके दोबारा पीछे जाके। तो समाचार एकमात्र ऐसा वर्ड है जो बहुवचन को बताता है इन चारों में से। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शब्द बहुवचन नहीं है? देखिए अभी मैंने बताया था होश, भाग्य, बाल, केश, समाचार, दर्शन, हस्ताक्षर, ये सारे क्या हैं? बहुवचन है। कॉपी, कॉपी एक को बताता है, अगर मैं लिखूं कॉपियां तो वो बहुवचन को क्रिएट करेगा। तो देखिए उन शब्दों को पढ़ने से आप फ्री का एक नंबर क्रिएट कर रहे हो अपनी तरफ से। नेक्स्ट देखिए, सदा बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द वापस किसी शिफ्ट में पूछा गया, उसी साल की शिफ्ट में। घर, घर का बहुवचन घर घर होता है। राजा का राजा होता है, दादा का दादा होता है। होश दोबारा फिर रिपीट हुआ। तो आपको उन शब्दों को कंठस्थ करना है ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी हो सके। अब देखिए उसी शिफ्ट में एक क्वेश्चन और पूछा गया था, साधु शब्द का बहुवचन अविभक्तिगत बनेगा। मैंने कहा था साधु, साधुओं में कमी चेंज नहीं होता, साधु, डाकू, उसके बाद मैंने आपको गिरी, योद्धा, चाचा, नाना, पिताजी, ये सारे राजा, नेता, ये सारे क्या हैं, सदा समान रहते हैं। तो साधु का बहुवचन क्या होगा? साधु होगा, ना तो साधु होगा, साधु होगा, साधु का साधु ही रहेगा, एक वचन भी बहुवचन में। ये थे तीन या चार पेपर जो मैंने लिए थे। आप और पेपर देख सकते हैं, आपको एक डेफिनेटली क्वेश्चन मिलेगा किसका, एक वचन बहुवचन का। तो आप उन शब्दों को पढ़ लीजिए, मैं पीडीएफ ग्रुप में डालूंगा, तो आप उनको पढ़िए और अपना एक नंबर पक्का कीजिए। धन्यवाद।